हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका G S I Q education के इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि एक महेश कुमार वर्णवाल की बहुत ही अच्छी बुक है NCERT सार संग्रह one लाइनर, उसी का ये एपिसोड चल रहा है। आज हम लोग इस एपिसोड में करेंगे जीव विज्ञान को हम लोग चालू कर रहे हैं। ठीक है, जीव विज्ञान को शुरू करने से पहले आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता देना चाहता हूँ कि और भी सब्जेक्ट का वीडियो बहुत जल्द ही अपलोड किया जाएगा अगर आप लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो। आ, इसके पहले मैंने आधुनिक भारत का इतिहास का कुछ वीडियोज को मैंने अपलोड किया है, फिर एक इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी का भी एक एपिसोड मैंने अपलोड किया है। तो अगर आप लोग उसको देखना चाहते हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पे उसका लिंक मिल जाएगा। तो आज हम लोग जीव विज्ञान का ये एपिसोड चालू कर रहे हैं। अगर आप लोगों को यह अच्छा लगता है या वीडियो अच्छा लगता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। जीव विज्ञान की इस टॉपिक का नाम है जीव विज्ञान की उपशाखाएं। तो इसमें देखते हैं ब्रांचेज ऑफ biology. विटीकल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है? विटीकल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है? तो अंगूर। जेरोंटोलॉजी के अंतर्गत वृद्धावस्था एवं आयु वृद्धि के प्रभाव के विषय का अध्ययन किया जाता है। वर्मी कल्चर में कौन सा कीट प्रयुक्त होता है? तो केंचुआ होता है, अर्थवर्म। पेडोलॉजी के अंतर्गत किसका वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है? तो मृदा का। फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो एंथोलॉजी। कीटों का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंटोमोलॉजी। जनसंख्या एवं मानव जाति के आंकड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जननांकिकी कहलाता है, जिसको डेमोग्राफी कहते हैं। जीवाश्म विज्ञान यानी कि पैलियोबोटनी के अंतर्गत पादप जीवाश्म यानी फॉसिल्स प्लांट का अध्ययन किया जाता है। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो एथनोलॉजी कहा जाता है। सब्जी का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ओलेरीकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट बिंदु है कि अस्थियों का अध्ययन विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना क्या कहलाता है? तो सर्पेटोलॉजी कहलाता है। हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? तो मृदा विहीन पादप संवर्धन से संबंधित है। जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी के अंतर्गत किन जंतुओं का अध्ययन किया जाता है? तो जीवित व मृत दोनों प्रकार के जंतुओं का। नेक्स्ट देखते हैं, जीव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के जो जनक है, एक तरफ हम देखेंगे कि जीव विज्ञान की जो भी शाखा है उसके जनक यानी कि उसके फादर्स कौन है। ठीक है, तो जंतु विज्ञान, तो जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी के जनक अरस्तु हैं। वनस्पति विज्ञान यानी बोटनी के जनक जो है थियोफ्रेस्टस है। सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक लुई पाश्चर हैं।
जीवाणु विज्ञान यानी कि बैक्टीरियोलॉजी के जनक रॉबर्ट कोच है। प्रतिरक्षा विज्ञान यानी कि इम्यूनोलॉजी के जनक एडवर्ड जेनर है। वर्गीकी अथवा वर्गीकरण विज्ञान यानी जिसको टैक्सोनॉमी के नाम से जाना जाता है उसके जनक कैरोलस लीनियस है। रुधिर परिसंचरण तंत्र ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम के जनक विलियम हार्वे हैं। कोशिका विज्ञान यानी साइटोलॉजी के जनक रॉबर्ट हुक है। उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन इसके जनक ह्यूगो डी ब्रिज है। कवक विज्ञान इसके जनक एंटन डी बेरी है। पादप शरीर क्रिया विज्ञान स्टीफन हेल्स है। आधुनिक वनस्पति विज्ञान यानी कि मॉडर्न बॉटनी के जनक कैरोलस लीनियस है। रुधिर वर्ग यानी कि ब्लड ग्रुप के जनक कार्ल लैंडस्टीनर है। अंतःस्राव विज्ञान यानी कि इंडोक्राइनोलॉजी है, इसके जनक जो है वो थॉमस एल्वा एडिसन है। अनुवांशिकी यानी कि जेनेटिक्स के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल हैं। आधुनिक अनुवांशिकी यानी कि मॉडर्न जेनेटिक्स के जनक टी एच मॉर्गन है। भारतीय पूरा वनस्पति विज्ञान यानी कि इंडिया पैलियोबॉटनी के जनक बीरबल साहनी है। अनुवांशिकी अभियांत्रिकी यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के जनक पॉल बर्ग हैं। शैवाल विज्ञान यानी कि फायो फाइकोलॉजी के जो जनक हैं विलियम हेनरी हार्वे हैं। भारतीय शैवाल विज्ञान यानी कि इंडियन फाइकोलॉजी के जनक एम ओ पी अयंगर है। भारतीय पारिस्थितिकी यानी इंडियन इकोलॉजी के जनक रामदेव मिश्रा है। औषधि विज्ञान यानी कि फार्मास्यूटिकल साइंस के जनक हिपोक्रेटस हैं। सूक्ष्मदर्शिकी यानी कि माइक्रोस्कोपी के जनक एंटनी वान ल्यूवेन हॉक है। जीन चिकित्सा जीन थेरेपी के जनक एंडरसन है। जंतु विज्ञान जीव विज्ञान की ही एक शाखा है। जंतु विज्ञान जो है वो जीव विज्ञान की ही एक शाखा है। अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक यानी कि फादर ऑफ जूलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं वनस्पति विज्ञान की प्रमुख शाखाएं। ठीक है, तो जैसे कि आ, हम लोग घास विज्ञान को एग्रोस्टोलॉजी कहते हैं। इसमें घासों का अध्ययन व पालन मतलब का अध्ययन किया जाता है। एल्गोलॉजी यानी कि शैवालों के अध्ययन को एल्गोलॉजी बोला जाता है। एनाटॉमी मतलब होता है आंतरिक संरचना का अध्ययन को हम लोग एनाटॉमी के नाम से जानते हैं। पुष्पों के अध्ययन हम हम लोग इधर से राइट साइड से पढ़ेंगे तब जाकर के ये क्लियर होगा। जैसे कि पुष्पों का अध्ययन एंथोलॉजी के को कहते हैं। जीवाणुओं का अध्ययन तो जीवाणु विज्ञान यानी बैक्टीरियोलॉजी। ब्रायोफाइटा का अध्ययन ब्रायोलॉजी के नाम से जानते हैं। कैसिडोलॉजी या फिर इसको पादपों में रोगजन्य गांठों पादप कैंसर का अध्ययन को हम लोग कैसिडोलॉजी के नाम से जानते हैं। डेंड्रोकोनो डेंडोक्रोनोलॉजी इसको वृक्षों की आयु का अध्ययन को हम लोग डेंड्रोक्रोनोलॉजी के नाम से जानते हैं। एक सेकेंड।
इकोलॉजी पौधों का वातावरण से संबंध का अध्ययन। इकोनॉमिक बॉटनी आर्थिक महत्व के पौधों का अध्ययन। एथनोबॉटनी आदिवासियों द्वारा पादपों के उपयोग का अध्ययन। वनों का अध्ययन फॉरेस्ट्री के नाम से जानते हैं। एक्सोबायोलॉजी अन्य ग्रहों पर संभावित जीवों की उपस्थिति का अध्ययन। जेनेटिक इंजीनियरिंग कृत्रिम जीन्स यानी कि आर्टिफिशियल जीन्स का निर्माण व स्थानांतरण का अध्ययन। लाइकेनोलॉजी लाइकेन्स का अध्ययन। माइक्रोबायोलॉजी सूक्ष्म जीवों का अध्ययन। नेक्स्ट देखते हैं माइकोलॉजी कवकों के वैज्ञानिक अध्ययन। माइकोप्लाज्मालॉजी माइकोप्लाज्मा का वैज्ञानिक अध्ययन। निमेटोलॉजी निमेटोड्स का पादपों के साथ संबंध का संबंधों का अध्ययन। पेलियोबोटनी पादप जीवाश्मों का अध्ययन। पेलिनोलॉजी परागकणों का अध्ययन। पैथोलॉजी पादप रोगों का उपचार व अध्ययन। पैरासिटोलॉजी पोषक तथा परजीवों परजीवियों के संबंधों का अध्ययन। फार्मेकोलॉजी औषधीय पादपों का अध्ययन। फिजियोलॉजी विभिन्न पादपों के जैविक क्रियाओं का अध्ययन। टेरिडोलॉजी टेरिडोफाइट्स का अध्ययन। फाइटोजियोग्राफी पौधों के वितरण व उनके कार कारणों का अध्ययन। स्पेस बायोलॉजी अंतरिक्ष तथा वायुमंडल में स्थित पादपों का अध्ययन। स्पर्मेलॉजी बीजों का अध्ययन। हीलियोथेरेपी सूर्य के प्रकाश से चिकित्सा करने की प्रक्रिया को कहते हैं। हाइड्रोपोनिक्स इस शाखा के अंतर्गत जल संवर्धन का अध्ययन किया जाता है। फिर नेक्स्ट देखते हैं जंतु विज्ञान की प्रमुख शाखाएं। तो जंतु विज्ञान में क्या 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 है, यानी कि जूलॉजी में कौन कौन सी उसकी ब्रांचेज है देख लेते हैं। एनाटॉमी विच्छेदन के द्वारा शरीर एवं विविध अंगों का रचना का प्रदर्शन करना। एंथ्रोपोलॉजी मानव जाति के सांस्कृतिक विकास का अध्ययन। इकोलॉजी जैविक एवं अजैविक वातावरण से जीवों के विविध संबंधों का अध्ययन। एंडोक्राइनोलॉजी अंतःस्रावी तंत्रों का अध्ययन। एम्ब्रो एम्ब्रायोलॉजी भ्रूणीय संवर्धन का अध्ययन। एंजाइमोलॉजी उत्प्रेरकों का अध्ययन। एंटोमोलॉजी कीट पतंगों का अध्ययन। जेनेटिक्स जीवों के अनुवांशिक लक्षण एवं इसकी इनकी वंशागति का अध्ययन। नेक्स्ट देखते हैं हीमेटोलॉजी रुधिर एवं रुधिर संबंध रोगों का अध्ययन। हर्पेटोलॉजी उभयचरों एवं सरीसृपों का अध्ययन। मैमलोलॉजी स्तनधारियों का अध्ययन। माइक्रोबायोलॉजी अति सूक्ष्म जीवों का अध्ययन। न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र का अध्ययन। ओडोंटोलॉजी दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन। ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन। पैथोलॉजी रोग की प्राकृतिक लक्षणों एवं कारणों का अध्ययन। रेडियोलॉजी जीवों पर विकिरण प्रभाव का अध्ययन। टैक्सोनॉमी जीव जातियों के नामकरण एवं वर्गीकरण का अध्ययन।
नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, आयु वृद्धि के साथ जीवों में होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन जरा विज्ञान जेरोंटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है जीवों की उत्पत्ति से संबंधित प्रमुख सिद्धांत एवं जैव विकास। ठीक है, इसको देखते हैं कि जीव विकास को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया? तो जीन बैप्टिस्ट डी लेमार्क ने किया। वैज्ञानिकों ने आधुनिक मनुष्य का अंतिम पूर्वज किसे माना है? क्रो-मैग्नॉन मानव को माना है। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम लगभग दो अरब वर्ष पूर्व से माना जाता है। विकासवाद का सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन किसने प्रतिपादित किया? तो चार्ल्स डार्विन ने किया। विकास का मुख्य कारक क्या है? तो प्राकृतिक वरण है यानी कि नेचुरल सिलेक्शन है। विकास के उत्परिवर्तन का सिद्धांत यानी म्यूटेशन थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन का प्रतिपादन किसने किया? तो ह्यूगो डी ब्रिज ने किया। आर्कियोपटेरिक्स जुरासिक युग का सबसे प्राचीन पक्षी है जो सरीसृप व पक्षी वर्ग के मध्य की कड़ी है। मैमथ किस जीव का पूर्वज है? तो हाथी का है। पृथ्वी पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ति मानी जाती है? तो नील हरित शैवाल यानी कि green sorry blue green algae. शीत ऋतु में पक्षियों के प्रसुप्ति काल यानी कि डोरमेंसी पीरियड्स को कहते हैं हाइबरनेशन कहते हैं। किस जीव में स्नायु तंत्र यानी कि नर्व सिस्टम तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता है? तो तारामीन मतलब कि स्टारफिश। जीवाणु में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? तो सेवेंटी एस राइबोसोम पाए जाते हैं। डायनासोर सरीस यानी कि डायनासोर सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स वर्ग में आते थे जिनका उदय मेसोजोइक युग में हुआ था। नील हरित शैवाल जीवाणु तथा कवक में लवक नहीं पाए जाते बल्कि लोमिली के आकार की कौन सी रचना पाई जाती है? तो क्रोमैटोफोर्स, क्रोमैटोफोर्स पाई जाती है। किन पौधों में जाइलम वाहिकाओं का अभाव होता है? तो अनावृत बीजी एवं टेरिडोफाइट्स में। नेक्स्ट देखते हैं, पांच जगत वर्गीकरण फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने प्रस्तुत किया था? तो व्हिटेकर ने। जंपिंग जीन की खोज किसने की थी? तो मैक क्लिनटॉक ने। कौन से क्षार डीएनए तथा आरएनए दोनों में पाए जाते हैं? तो एडिनिन, गुआनिन और साइटोसिन। ऐसे कौन से उड़ने वाले जीव हैं जो पक्षी वर्ग में नहीं आते हैं? तो चमगादड़। चमगादड़ को उड़ने की कीट एवं क्षमता होते हुए पक्षी वर्ग के अंतर्गत नहीं शामिल किया गया है बल्कि इसे स्तनपायी वर्ग में सम्मिलित किया गया है। वह समूह जिसके जंतु प्रायः रात्रिचर यानी कि नॉक्टर्नल होते हैं तो मच्छर, चमगादड़ एवं उल्लू। कुछ साधारण नाम तथा उनके वैज्ञानिक नाम, ठीक है, यहाँ पे साधारण नाम जैसे कि मानव का वैज्ञानिक नाम होपोसे होपोस होमोसेपियंस है, तेंदुआ का पैंथेरा पार्डस है, बाघ का पैंथेरा टिग्रिस है, शेर का पैंथेरा लियो है, मटर का पाइसम सटाइवम है, बिल्ली का फेल फेलिस कैटस है, मेढक का राना ट्रिगिना है।
धान का ओराइजा सटाइवा है, सरसों का ब्रेसिका कंपोस्ट्रिस है, चना का सीसर एरिएटिनम है, गेहूं का टिट्रिकम एस्टिवम है, गाय का बॉस इंडिकस, आम का मैंगीफेरा इंडिका। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक एवं अप्रकाशिक अभिक्रिया क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? तो क्रमशः ग्रेना एवं स्ट्रोमा में। मोलास्का संघ के कुछ जंतु में नीले या हरे रंग का रक्त किसके कारण होता है? तो हीमो हीमोया हीमोयासिनिन के कारण होता है। मानव हृदय का बायां निलय प्रकोष्ठ पूर्णतः ऑक्सीजन कृत रक्त को महाधमनी में और संपूर्ण शरीर में भेजता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि कवकों और उच्चतर पादपों की जड़ों के मध्य कौन सा कार्यात्मक साहचर्य यानी कि फंक्शनल एसोसिएशन पाया जाता है? तो कवक मूल माइकोराइजिया पाया जाता है। ईस्ट और मशरूम किस प्रकार के जीव हैं? तो फफूंद यानी फंगी हैं। कपास में पाया जाने वाला प्रमुख कौन सा घटक प्रमुख घटक कौन सा है? तो सेल्यूलोज है। लाइकेन किससे निर्मित होते हैं? कवकों एवं शैवालों से होते हैं। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? तो पुष्प है। क्लोरोफिल के निर्माण में कौन सा तत्व महत्वपूर्ण होता है? तो मैग्नीशियम महत्वपूर्ण होता है। अधिकांश कीट किसके द्वारा श्वसन करते हैं? तो वातक तंत्र वातक तंत्र द्वारा, जिसको ट्रेकिया कहा जाता है। कुनैन आवृत बीजी पादप का उदाहरण है जो सिनकोना नामक पादप की छाल से प्राप्त होता है तथा यह मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। सेब में पाए जाने वाला लाल रंग का कारण क्या है? तो एंथोसाइनिन है। टमाटर में लाल रंग किसके कारण की उपस्थिति किसके कारण की उपस्थित होता है? तो लाइकोपिन की उपस्थिति के कारण होता है। शहतूत के फल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो सोरोसिस है। सर्पों के विष ग्रंथ यानी कि वेनम ग्लैंड्स किसके समांग होते हैं? किसके समांग है? तो कशेरुकी प्राणियों के लार ग्रंथ यानी कि स्लेवरी ग्लैंड के समान होते हैं। निपेंथिस खासियाना यानी कि पिचर प्लांट पिचर प्लांट नामक पौधा मुख्यतः भारत के किस राज्य में पाया जाता है? तो मेघालय में पाया जाता है। चट्टानों पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं? तो शैलोद्भिद कहलाते हैं। घटपर्णी यानी कि पीचर प्लांट कीटभक्षी पादप के अंतर्गत आता है। इसकी पत्तियों के पर्ण फलक घट घड़े के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं। कौन सा प्राणी अपनी आंत में जल संग्रह करता रहता है? तो ऊंट करते रहता है। सबसे बड़ा अकशेरुकी इन्वर्टेब जीव कौन सा है? तो कोलो कोलोसल स्क्विड है। नेक्स्ट देखते हैं।
लीची के फलों को किस शाखा के अंतर्गत रखा गया? तो एक बीजी बेरी के अंतर्गत रखा गया। हल्दी पौधे के तने, हल्दी प, प, हल्दी पौधे के तने स्टेम से प्राप्त होती है तथा हल्दी के, हल्दी पौधे के तने से प्राप्त होती है तथा उसका खाने वाला हिस्सा प्रकंद यानी कि रिजोम कहलाता है। लाल मिर्च किसकी उपस्थिति के कारण तीखी होती है? तो कैप्सेसिन के कारण होती है। सबसे बड़ा स्तनपायी जीव कौन सा है? तो वेल है। रेशम का कीड़ा यानी कि सिल्क वर्म को अपने जीवन काल की किस अवस्था में वाणिज्यिक तंतु यानी कि कमर्शियल फाइबर्स उत्पन्न करता है? तो प्यूपा अवस्था में करता है। गर्म रुधिर वाले यानी कि वार्म ब्लडेड या समतापी जंतु के शरीर का तापमान कितना होता है? तो सदैव एक समान होता है। समुद्री घोड़ा किस प्रकार के जीव का उदाहरण है? तो मछली का है। वह कौन सा स्तनपायी है जो अंडे देता है, बच्चे नहीं? तो एकिडना। जानने की इच्छा प्रकट करना तथा गूढ़ चिंतन व मनन करना मनन करना मनुष्य को वानर गुणों से अलग करता है। मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कोशिका है शुक्राणु। सील किस वर्ग का प्राणी है? तो स्तनपायी। कॉर्क किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो कैवर्कस से प्राप्त होता है। डॉल्फिन किस वर्ग के अंतर्गत आता है? तो स्तनपायी। अफीम या मॉर्फिन पोस्ते के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होती है। गन्ने के रोपण में उसके किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो तना। लहसुन की गंध, द स्मेल ऑफ गार्लिक का कारण क्या है? तो सल्फर यौगिक की उपस्थिति। शुष्क जलवायु में अनुकूलित पेड़ पौधों को क्या कहते हैं? तो मरुद्भिद यानी कि जेरोफाइट्स कहते हैं। जल एवं स्थल दोनों पर रहने वाले जीवों को उभयचर वर्ग के अंतर्गत रखा जाता है, जैसे कि मेढक। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, अधिपादप एपीफाइट्स अन्य पौधों पर क्यों निर्भर रहते हैं? यांत्रिक सहारे के लिए निर्भर रहते हैं। टिक्स और माइट्स किस जीव वंश से संबंधित है? तो मकड़ी वंश से। जुगनू फायरफ्लाई की चमक किस एंजाइम के कारण होती है? तो ल्यूसीफेरस के कारण होती है। सन हेम्पे रेशे किससे प्राप्त किया जाता है? तो फ्लोएम से प्राप्त किया जाता है। लेग हीमोग्लोबिन किसमें पाई जाती है? तो लेग्यूम मूल ग्रंथियों में पाई जाती है। डार्विन की पुस्तक on the origin of species का कब प्रकाशित हुई थी? तो वर्ष अठारह सौ उनसठ में प्रकाशित हुई थी। जैव विकास के पक्ष में किस स्रोत से प्रत्यक्ष प्रमाण प्राप्त होते हैं? प्रत्यक्ष प्रमाण प्राप्त होते हैं तो जीवाश्मों से। जीवों के विकास यानी कि इवोल्यूशन के संदर्भ में कौन सा अनुक्रमण सही है? तो सैलामेंडर, अजगर, कंगारू। किन कशेरुकी जीवों में कंकाल पूर्णतः अनुपस्थित होता है? तो सरीसृप। कॉकरोच और सिल्वर फिश में किस प्रकार का परिसंचरण तंत्र सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है? तो खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। स्तनपायी भ्रूण के उत्सर्जनीय उत्पाद किसके द्वारा बाहर उत्सर्जित किए जाते हैं? तो अपरा के यानी प्लेसेंटा के द्वारा। चमगादड़ कैसा प्राणी है? तो नियत तापी प्राणी है, वार्म ब्लडेड है।
विज्ञान की पैलियोन्टोलॉजी नामक शाखा के अंतर्गत जीवाश्मों यानी कि फॉसिल्स का अध्ययन किया जाता है। सबसे बड़ा जो तेज गति से दौड़ सकता है परंतु उड़ नहीं सकता है वो शुतुरमुर्ग है। नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पादप हेलोफाइट्स कहलाते हैं। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका नामक परजीवी मानव के किस अंग में पाया जाता है? तो आंत में पाया जाता है। लिग्निन नामक पदार्थ जमा रहता है तो जाइलम ऊतक पर। डीएनए संश्लेषण तथा हिस्टोन प्रोटीन कोशिका चक्र की किस प्रवस्था में बनते हैं? तो एस प्रवस्था में बनते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। वह जीव जिसका महत्व डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में किया जाता है, वह जीव जिसका महत्व डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में किया जाता है तो डायटम। पपीते का पीला रंग किसके कारण होता है? तो कैरिका जैंथिन की उपस्थिति के कारण। पौधे के किस भाग भाग से हल्दी प्राप्त कहते हैं कि तना यानी कि स्टेम से प्राप्त की जाती है। किस शैवाल से आयोडीन का निर्माण होता है? तो लेमिनेरिया नामक शैवाल से यानी कि भूरी शैवाल से। वे जीवाणु जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में परिवर्तित करते हैं क्या कहलाते हैं? तो नाइट्रोजन स्थिरीकारी जीवाणु कहलाते हैं। अधिक नमक वाले अचार में सॉरी अधिक नमक वाले अचार में जीवाणु जीवित क्यों नहीं रह पाते हैं? क्योंकि यह जीव द्रव्य कुंचित होकर मर जाते हैं। कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ है तो ग्लाइकोजन है। तालाबों और कुओं में किस जंतु को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? तो गैम्बूसिया फिश। बिस्फेनॉल ए बीपीए क्या है? तो, तो खाद्य संवेष्टन सामग्री के विकास के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन। मृदा के प्रयोग के बिना केवल खनिज युक्त सहायता से पौधे उगाने की विधि को हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है। प्रतिजैविकों मुख्यतः प्राप्त की जाती है यानी एंटीबायोटिक्स कहाँ से प्राप्त की जाती है? तो जीवाणुओं से। ईस्ट कोशिका में कौन सा मुख्य विकार होता है? तो जाइमेस होता है। जब एक ही जीन दो या दो से अधिक भिन्न भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करती है तो इसे क्या कहा जाता है? तो बहुप्रभाविता का नियम कहा जाता है। क्यूनिन जो होता है, क्यूनिन किसकी छाल से प्राप्त होता है? तो सिनकोना यानी कि कुनैन जिसको बोला जाता है, सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। मेंडल ने अपने वंशागति नियम और रूल्स ऑफ हेरेडिटी को प्रतिपादित करने में किस पौधे का प्रयोग किया था? तो गार्डन पी का प्रयोग किया था। ग्रेगर जॉन मेंडल 1822 से अठारह सौ चौरासी ईस्वी को आधुनिक की आधुनिक आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स कहा जाता है। सूखा सहिष्णुता से संबंधित हार्मोन है एब्सिसिक अम्ल है। अधिकांश एंजाइम विकर किस प्रकार किस ताप पर सर्वाधिक सक्रिय होते हैं? तो पच्चीस डिग्री बीस से पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य।
सीप, घोंघा, स्क्विड, कौड़ी, ऑक्टोपस, कटलफिश आदि मोलास्का संघ के यानी कि साइलम मोलास्का के प्रमुख जीव हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं कोशिका यानी कि सेल। इससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम देखेंगे जो ये महेश कुमार वर्णवाल की NCERT सार संग्रह में मतलब लिखा गया है। जैसे कि इसका फर्स्ट पॉइंट देखेंगे कि जैव कोशिका के किस कोशिकांग को ऊर्जा घर कहा जाता है यानी कि पावर हाउस कहा जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाले पद का नाम क्रेब्स चक्र है। प्लाज्मा झिल्ली किन पदार्थों से बनी होती है? तो प्रोटीन तथा लिपिड से बनी होती है। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं यानी कि लिम्फोसाइट सेल्स पाई जाती है? तो प्लीहा में यानी कि स्प्लीन में पाई जाती है। किस जीव में लिंग गुणसूत्र यानी कि सेक्स क्रोमोसोम नहीं पाए जाते हैं? तो छिपकली। जंतु कोशिका में अनुपस्थित होती है कोशिका भित्ति। पीत पिंड कहाँ पाई जाती है? तो अंडाशय में पाई जाती है। प्रक्रमित कोशिका मृत्यु के कोशिकीय और आणविक नियंत्रण को क्या कहते हैं? एप्टोसिस कहते हैं। केंद्रक के अतिरिक्त कोशिका के किस कोशिका में डीएनए उपस्थित होता है? तो हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया। किसे कोशिका की पा, पाचन थैली कहते हैं? तो लाइसोसोम। मनुष्य के किस ऊतक में जन्म के पश्चात कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो तंत्रिका ऊतक। कौन सा भाग पादप तथा जंतु कोशिका में पाया जाता है? तो कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य और केंद्रक। हाइपरप्लासिया का क्या अर्थ होता है? कोशिका के आकार में वृद्धि होना। जीन शब्द सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया था? तो जॉनसन ने किया था। रिवर्स प्रतिलेखन की खोज किसने की थी? तो टेमिन एवं बाल्टीमोर ने की थी। जब एक युग्म एक युग्म जीन दूसरी इकाई के प्रभाव को छुपाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो प्रभाविता कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म कहलाता है, यह किससे मिलकर बनता है? कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य कहलाता है, यह किससे मिलकर बनता है? तो कोशिका द्रव्य केंद्रक केंद्रक द्रव्य से। कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में सहायक करता है? तो राइबोसोम। मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या होती है छियालीस यानी कि तेईस जोड़े। कौन सा तत्व पौधों की कोशिका भित्ति को संरचना का घटक है? तो कैल्शियम। सबसे छोटी को जीवित कोशिका है माइकोप्लाज्मा। किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? तो जीव द्रव्य को माना जाता है। कौन सा कोशिकांग केवल वनस्पति कोशिका में ही उपस्थित होता है? तो हरित लवक। द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कौन थे? कैरोलस लीनियस थे। दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का आवागमन किसके माध्यम से होता है? तो जीव द्रव्य तंतु के माध्यम से होता है। किस तत्व के कोश किस तत्व के कोशिकाओं में एकत्रित होने से रंध्र खुल जाते हैं? तो पोटेशियम।
ट्रैफिक पुलिस की संज्ञा किस कोशिकांग को प्रदान की जाती है? तो गोल्जी काय को। प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो लाइपोप्रोटीन की। प्लाज्मा झिल्ली की संरचना का unit membrane Mendel membrane model किसने दिया था? तो रॉबर्टसन ने उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में दिया था। कोशिका भित्ति यानी कि सेल वाल होती है, पारगम्य होती है। विश्व की सबसे छोटी कोशिका है माइकोप्लाज्मा गैलियोसिक्टम। विश्व की सबसे बड़ी कोशिका है शुतुरमुर्ग का अंडा, एग ऑफ ऑस्ट्रिच। मानव शरीर में सबसे मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका है सेरिबलम की ग्रैनुअल सेल। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है अंडाणु, केवल स्त्रियों में। मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है न्यूरॉन। पुरुषों में सबसे छोटी कोशिका है शुक्राणु। सबसे बड़ी पादप कोशिका है कोलैपो कोलैपो टैक्सीफोलिया। पुरुषों के शुक्राणु तथा महिलाओं के अंडाणु के निषेचन की क्रिया अंडवाहिनी यानी ओविडक्ट में समा संपन्न होती है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर जल्द ही मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जीव विज्ञान का अगला एपिसोड लेकर के जल्दी ही आएंगे। अगर ये आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो आप लोग कमेंट में बताइए कि क्या हमको फिर नेक्स्ट वीडियो बनाना है, बनाना चाहिए या नहीं चाहिए। और अगर अच्छा लगे तो इसको प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, बहुत ही अच्छी बुक है। और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिए, क्योंकि आप लोग अगर सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करेंगे और अपने अच्छे रिव्यू देंगे तो अच्छे कमेंट्स देंगे तो फिर मुझे भी वीडियो बनाने में अच्छा लगेगा। चलिए, thank you for listening that, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका G S I Q education के इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि NCERT का ये सार चल रहा है, तो एक हम लोगों ने biology का एक एपिसोड किया हुआ था पिछली बार, तो और ये biology का हम लोग नेक्स्ट एपिसोड को आज करेंगे। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप biology का जो पहला एपिसोड है उसको भी देख सकते हैं। और भी सारे सब्जेक्ट्स का जो एपिसोड है, वीडियोज है, वो भी आप लोगों को यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, उससे वहाँ पे आप लोग जा कर के देख सकते हैं। और ये NCERT सार जो है, NCERT सार संग्रह जो चल रहा है कॉस्मोस पब्लिकेशन की, महेश कुमार वर्णवाल की पुस्तक का ये हम लोग एपिसोड चला रहे हैं। तो आज आ, हम लोग biology में देखेंगे न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन टॉपिक से देखेंगे कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में बताइए कि क्या आप लोगों को एपिसोड ये अगर अच्छा लग रहा है तो मतलब मैं मुझे खुशी होती है और मुझे उत्साहित होता है कि मैं आगे भी वीडियो को बनाने में थोड़ा सा हमको मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ इसको शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों को अगर अच्छा लग रहा है तो। और चलिए आज biology के इस एपिसोड में हम लोग पोषण यानी कि न्यूट्रिशन टॉपिक करेंगे। देखते हैं इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो पहला पॉइंट है कि मानव शरीर में किस पोषक तत्व की कमी के कारण शारीरिक वृद्धि धीमी होती है? तो प्रोटीन की कमी के कारण। विटामिन ए का मुख्य स्रोत क्या है? तो विटामिन ए का मुख्य स्रोत क्या है? तो दूध है। प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता किस खाद्य पदार्थ में होती है? तो मूंगफली में होती है। शरीर में त्वचा के नीचे विद्यमान वसा शरीर की ऊष्मा के ह्रास के विरुद्ध अवरोधक का कार्य करती है। शरीर में ऊतकों यानी कि जो टिश्यूज होता है का निर्माण किस पोषक तत्व से होता है? तो प्रोटीन से होता है। किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? तो विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है। कौन सा एंजाइम प्रोटीनों के पाचन में सहायक होती है? तो ट्रिप्सिन होता है। सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की उपयुक्त दैनिक मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो लगभग 45 ग्राम होनी चाहिए। स्तनपान कराने वाली सॉरी स्तनपान करवाने वाली माँ को प्रतिदिन आहार में लगभग 70 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। लार जो होता है यानी कि सेलिवा जो होता है किसके पाचन में सहयोग करता है? तो स्टार्च के पाचन में सहयोग करता है। अलसी यानी कि तीसी जो लीन सीड होता है वो किसका प्रचुर स्रोत है? तो ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का स्रोत है। मानव शरीर में पाचन की अधिकांश क्रिया किस अंग में संपन्न होती है? तो छोटी आंत में होती है। मांस की तुलना में मछली को सुपाच्य और लाभदायक क्यों माना जाता है? क्योंकि बहु असंतृप्त वसा अम्ल के कारण। दूध किस बैक्टीरिया के कारण खराब हो जाता है? तो लैक्टोबैसिलस के कारण खराब हो जाता है। फास्फोरस शरीर में अम्लीयता यानी कि एसिडिटी एवं क्षारीयता यानी कि अल्कालिनिटी के मध्य संतुलन बनाए रखता है। नेक्स्ट है कि पालक के पत्तों में किस पोषक तत्व की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो लौह की होती है। कौन सा एंजाइम दुग्ध प्रोटीन को पचाने में सहायक है? तो रेनिन। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है कहाँ पे? तो यकृत में यानी कि लीवर में होता है। अधिकांश प्राणियों के जीवित पदार्थ का लगभग 80 परसेंट जो पदार्थ क्या है? तो वो प्रोटीन होता है। पपीता में कौन सा विटामिन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन सी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का अतिरिक्त कैल्शियम और पोटेशियम तत्व सम्मिलित होते हैं। प्रोटीन की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो सोयाबीन में पाई जाती है।
अल्फा केराटिन नामक प्रोटीन शरीर के किस अंग में पाया जाता है? तो त्वचा में पाया जाता है। गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ है तो ग्लूटेन है। गाय का दूध यानी कि कैरोटीन की उपस्थिति के कारण हल्के पीले रंग का होता है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गाय का जो दूध होता है वो पीले रंग का क्यों होता है, किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो कैरोटीन नामक एक एंजाइम होता है जिसके कारण गाय का दूध हल्का पीला होता है। दूध का श्वेत रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो कैसीन नामक प्रोटीन की उपस्थिति के कारण होता है। किसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो संतरा में होती है। विटामिन डी का प्रमुख क्या स्रोत है? तो विटामिन डी का स्रोत है सूर्य की किरणें। किस विटामिन का निर्माण हमारे शरीर में होता है? तो विटामिन डी व बी थ्री का। विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अधिक अवधि तक, सॉरी, विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? तो विटामिन बी सिक्स। सब्जियों में मुख्यतः हमें प्राप्त होता है तो विटामिन प्राप्त होता है। एक गिलास पानी पीने से कितनी कैलोरी मिलती है? तो एक गिलास पानी पीने से शून्य कैलोरी मिलती है। बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे क्यों हो जाते हैं? तो एमाइलेज की उपस्थिति के कारण हो जाते, मतलब वो लंबे हो जाते हैं। दूध में कौन सा सैकेराइड उपस्थित होता है? तो लैक्टोज उपस्थित होता है। किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो यकृत को प्रभावित करता है। विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में होती है? तो प्रोथ्रोम्बिन के, प्रोथ्रोम्बिन के संश्लेषण में होती है। पौधे, पौधों व जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट का संचयन किस रूप में होता है? तो पौधों में स्टार्च के रूप में तथा जंतुओं में ग्लाइकोजन के रूप में होता है। विटामिन होते हैं आवश्यक कार्ब, अकार्ब, सॉरी, विटामिन क्या होते हैं? तो आवश्यक कार्बनिक यौगिक जिनका संश्लेषण शरीर में नहीं होता है। नेक्स्ट है कि शरीर में अवशोषित होने वाले पोषक तत्वों से भंडारण के लिए आवश्यकता से अधिक वसा का संश्लेषण कर लिया जाता है। नेक्स्ट है कि कैसिमिर फंक किस पोषक तत्व की खोज की थी? तो विटामिन का। कैसिमिर फंक ने किस पोषक तत्व की खोज की थी? तो विटामिन का। विटामिन ए से संपन्न किस खाद्य पदार्थ कौन से हैं? तो कॉड, यकृत तेल, शकरकंद, गाजर, पालक आदि। मनुष्य में विटामिन ए की कमी से रतौंधी, शारीरिक वृद्धि व भार में कमी, कॉर्निया तथा त्वचा संबंधी रोग उत्पन्न हो जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो साइनोकोबालामिन। खट्टे फलों यानी कि सिट्रस फ्रूट्स में, साइट्रस फ्रूट, फ्रूट्स में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन सी पाया जाता है। घाव भरने में कौन सा विटामिन सहायक है? तो विटामिन सी।
किलोसिस नामक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? कि, सो किलोसिस नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो vitamin B two, vitamin B two. Thiamine किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी वन का। जल में कौन सा विटामिन घुलन घुलनशील होता है? तो विटामिन बी और सी जो होता है वो जल में घुलनशील होता है। पेलाग्रा और स्कर्वी क्रमशः किन विटामिनों की कमी के कारण होता है? तो विटामिन बी थ्री और विटामिन सी की कमी के कारण होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेट्स होता है। रक्त का थक्का बनने में विटामिन के की आवश्यकता होती है। किस विटामिन की कमी से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली तथा जनन क्षमता कम हो जाती है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल। संक्रमण रोधी विटामिन किसे कहते हैं? तो विटामिन ए को कहते हैं। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में। अनाज के छिलके में मुख्यतः कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो थायमिन यानी कि बी वन पाया जाता है। भोजन में रेशों का महत्व, importance of fibres in food. भोजन में रेशों की अधिकता पाचन क्रिया में सहायक होती है। रेशे युक्त भोजन में ग्लूकोज की मात्रा कम होती है, जिससे आंतों में ट्यूमर बनने की संभावनाएं भी कम हो जाती है। नेक्स्ट देखते हैं दीर्घमात्रिक खनिज यानी कि मैक्रो मिनरल्स कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे देखते हैं हम, एक तरफ लिखा है खनिज तत्व और एक तरफ है महत्व। जैसे कि कैल्शियम, तो कैल्शियम का क्या इंपॉर्टेंस है? तो दांतों और अस्थियों की रचना में, रुधिर स्कंदन यानी कि ब्लड क्लॉटिंग में, तंत्रिकाओं एवं पेशियों के कार्य में होता है। फास्फोरस यानी कि पी, तो इसका महत्व है दांतों और हड्डियों की रचना, अम्ल क्षार संतुलन, एटीपी और डीएनए। गंधक जो अनेक अमीनो अम्ल तथा कुछ हार्मोन्स एवं विटामिनों का घटक होता है। पोटेशियम जो होता है वो अम्ल क्षार संतुलन, जल संतुलन एवं तंत्रिकाओं की कार्यिकी से में ये महत्वपूर्ण होता है। क्लोरीन जो होता है जठर रस का अम्ल क्षार संतुलन करता है। सोडियम जो है वो अम्ल क्षार का संतुलन करता है, जल संतुलन, तंत्रिकाओं की कार्यिकी में ये महत्वपूर्ण होता है। मैग्नीशियम की अगर बात करें तो ये ग्लाइकोलाइसिस तथा एटीपी पर आश्रित अनेक उपापचयी क्रियाओं के एंजाइमों का सहघटक है। अगर एक तरफ हम खनिज देखते हैं, दूसरी तरफ प्रमुख स्रोत देखते हैं, जैसे कि लौह का प्रमुख स्रोत केला एवं खजूर है, पोटेशियम का पालक है, आयोडीन का आयोडीन युक्त सामान्य नमक है और कैल्शियम का दूध एवं अंडे हैं। कौन सा तत्व किडनी में पथरी को बनने से रोकता है? तो मैग्नीशियम जो है वो किडनी में पथरी को बनने से रोकता है। कौन सा फल स्कर्वी रोग के उपचार में उपयोगी है तो आंवला। एक संतुलित आहार में विभिन्न पोषक तत्वों किस अनुपात में होने चाहिए? तो हाफ प्रोटीन, वन एक चौथाई वसा और तीन बटा पाँच कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए। किस पोषक तत्व से प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो वसा से। किसकी कमी से क्रिटिनिज्म यानी कि मंद बुद्धि एवं बौना रोग उत्पन्न हो जाता है? तो आयोडीन की कमी से। कौन सा विटामिन शरीर के रोगों को प्रतिरक्षा प्रदान करता है? तो विटामिन ए। विटामिन डी की अनुपस्थिति से शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है। विटामिन उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म, विटामिन के क्या क्या कार्य हैं उसको देखते हैं। विटामिन उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये विभिन्न रोगों से शरीर की रक्षा करते हैं। जैसे वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? तो फैट सॉल्यूबल विटामिन, जैसे एक तरफ है विटामिन ए जिसका नाम रेटिनॉल है, तो ये स्रोत जो होता है कैरोटीन युक्त फल होता है, यकृत व आंतरीय श्लेष्मा की कोशिकाएं। कार्यिकी पर क्या प्रभाव डालता है? तो दृष्टि रंगों का संश्लेषण, एपिथेलियम स्तरों में वृद्धि का वृद्धि एवं विकास। और कमी का प्रभाव, जैसे कमी हो जाएगा तो क्या प्रभाव होगा? तो कॉर्निया व त्वचा की कोश-, कोशिकाओं का विकास अवरुद्ध होता है इससे। विटामिन डी की अगर बात करें तो विटामिन डी का हम लोग जो रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल होता है, और स्रोत जो है वो मक्खन, यकृत, मछली का तेल, गुर्दा, अंडे, ईस्ट, सूरज के प्रकाश और, अ, सूरज के प्रकाश द्वारा संश्लेषित। और कार्यिकी पे क्या प्रभाव पड़ता है? ये क्या करता है कि कैल्शियम और फास्फोरस का उपापचय हो करता है और हड्डियों और दांतों की वृद्धि करता है। जब ये कमी होगा इसका तो क्या होगा? सूखा रोग हो जाएगा, जिसको हम लोग ऑस्टियोमैलेशिया कहते हैं, जिसमें हड्डी कमजोर हो जाती है। विटामिन ई जिसको हम लोग रासायनिक नाम टेको टोकोफेरॉल के नाम से जानते हैं, इसका स्रोत जो है वो तेल है, गेहूं है, अंडे की जर्दी है और सोयाबीन है। और इसकी जो कार्यिकी पे प्रभाव जो डालता है वो कोशिका कला की सुरक्षा, जनन क्षमता में वृद्धि, पेशियों की क्रियाशीलता। अगर इसकी कमी से क्या-क्या हो सकता है तो जनन क्षमता में कमी आ जाएगी, एपिथेलियम कमजोर हो जाएगा। और विटामिन के की अगर बात करें तो इसका रासायनिक नाम जो फिलोक्विनोन है, इसका स्रोत जो है हरी पत्तियां हैं, अंडा है, यकृत है, टमाटर है, गोभी है, सोयाबीन, आंत के बैक्टीरिया में एक, मतलब आंत की बैक्टीरिया। यकृत में ये प्रोथ्रोम्बिन का संश्लेषण करता है, कार्यिकी में इसका प्रयोग क्या है। और ये नहीं रहता है तो क्या होता है, तो चोट पर रक्त का थक्का न बनने से अधिक रक्त का स्राव हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि जल में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से हैं, वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स, और नाम देखेंगे जैसे कि बी वन है तो थायमिन उसका रासायनिक नाम है। स्रोत जो है अनाज, फलियां, सोयाबीन, अंडा, मांस के सह एंजाइम का घटक। कार्यिकी पर प्रभाव डालता है कार्बोहाइड्रेट एवं वसा उपापचयी क्रियाओं के सह एंजाइम का ये घटक होता है और कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन टू की बात करें हम तो इसका रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन होता है और इसका स्रोत जो होता है वो पनीर, अंडा, ईस्ट, हरी पत्तियां, दूध, यकृत और मांस। और कार्यिकी पर क्या प्रभाव डालता है तो कार्यिकी पर प्रभाव डालता है कि उपापचय में महत्वपूर्ण सह एंजाइम एफएडी तथा एफएनएम का घटक होता है और कमी का प्रभाव होता है किलोसिस रोग होता है। अगर विटामिन थ्री की बात करें हम तो निकोटिनिक अम्ल इसका रासायनिक नाम होता है। इसका स्रोत जो है वो ईस्ट, मांस, यकृत, मछली, अंडा, दूध, मटर, सेब, मटर, मेवा और फलियां होती है। और कार्यिकी पर प्रभाव उपापचय में ये महत्वपूर्ण सह एंजाइम एनएडी तथा एनएडीपी का घटक होता है और इसकी कमी का प्रभाव ये होता है कि पेलाग्रा नामक रोग हो जाती है इससे। अब विटामिन बी फाइव की अगर बात करें तो इसका रासायनिक नाम पेंटो पेंटोथेनिक अम्ल होता है। इसका स्रोत अंडा, यकृत, मांस, दूध, टमाटर, मूंगफली और गन्ना होता है और कार्यिकी पर प्रभाव डालता है कैटाबॉलिज्म में महत्वपूर्ण सह एंजाइम ए का घटक होता है और कमी से चर्म रोग, वृद्धि, बाल वृद्धि कम होता है, बाल सफ़ेद हो जाता है, जनन क्षमता कम हो जाती है। अगर विटामिन बी सिक्स की बात करें तो इसका रासायनिक नाम जो होता है वो पायरिडॉक्सिन होता है और इसके जो स्रोत होते हैं वो दूध, ईस्ट, अनाज, मांस, यकृत होते हैं और कार्यिकी पे प्रभाव अमीनो अम्ल के उपापचय में सह एंजाइम का ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इसकी कमी से रक्त क्षीणता, चर्म रोग, पेशीय ऐंठन इत्यादि होता है। अगर विटामिन बी सेवन की बात करें जिसको हम लोग बायोटिन के नाम से जानते हैं तो ये इसका स्रोत है मांस, गेहूं, अंडा, मूंगफली, चॉकलेट, सब्जी, फल और मतलब इसका ये स्रोत होता है। और कार्यिकी पे प्रभाव होता है कि वसीय एवं अमीनो अम्ल सहित कई अन्य पदार्थों का संश्लेषण करता है और इसका जो इसकी कमी पे चर्म रोग हो जाता है और बालों का झड़ना शुरू हो जाता है। अगर विटामिन नाइन की बात करें तो इसको फोलिक एसिड समूह बोला जाता है। इसका जो स्रोत होता है पाने का सबसे अच्छा वो हरी पत्तियां, यकृत, सोयाबीन, यीस्ट, फलियां और इसका जो कार्यिकी पे प्रभाव जो डालता है तो वृद्धि रुधिराणुओं का निर्माण करता है ये और डीएनए का संश्लेषण में सहायक होता है और इसकी कमी से रक्त क्षीणता में रक्त क्षीणता भी हो जाती है, यानी कि हीमोग्लोबिन की मतलब खून की कमी हो जाती है और वृद्धि में भी कमी हो जाती है। अगर हम विटामिन बी ट्वेल्व की बात करें तो इसका रासायनिक नाम साइनोकोबाल्मिन है और इसका सबसे अच्छा स्रोत जो माना जाता है वो मांस, मछली, यकृत, अंडा, दूध, आंत के बैक्टीरिया को माना जाता है और इसके कार्यिकी पर प्रभाव जो पड़ता है वो वृद्धि
रुधिराणुओं का निर्माण में महत्वपूर्ण सहायक होता है और न्यूक्लिक अम्लों का यह संश्लेषण करता है। अगर ये चीज़ ना रहे, यानी कि विटामिन बी ट्वेल्व शरीर में ना रहे, तो इससे प्रभाव जो पड़ता है वो रक्त क्षीणता देखने को मिलता है और तंत्रिका तंत्र के विकार देखने को मिलता है। विटामिन सी की बात करें, जिसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, इसका सबसे अच्छा स्रोत जो होता है वह आंवला, नींबू, खट्टे फल, टमाटर, सब्जियां, आलू व अन्य फल में ये पाया जाता है। और इसका जो कालिकी पे प्रभाव या इनकी जो महत्वपूर्ण जो ये मतलब महत्वपूर्ण रोल निभाता है वो अंतर अंतराकोशिकीय सीमेंट में और कोलेजन तंतुओं हड्डियों के मैट्रिक्स में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर इसकी कमी से क्या होता है कि स्कर्वी रोग हो जाता है, मसूड़ों में सूजन हो जाता है एवं रक्त लगता है आने, ठीक है। तो और एक और पॉइंट ये है कि विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है, जिसका कार्य रक्त स्कंदन यानी कि रक्त को, ब्लड को क्लॉटिंग करना, रक्त को थक्का करना तथा यकृत में प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण करना है। तो फिर हम यहाँ पे देखते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे पादपों की आकारिकी यानी कि प्लांट मॉर्फोलॉजी। नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे पादपों की आकारिकी, प्लांट मॉर्फोलॉजी। तो इसमें नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, मतलब जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। और एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि ये जो हम लोग NCERT सार संग्रह जो सिक्स क्लास या ट्वेल्व क्लास की महेश कुमार वर्णवाल की जो पुस्तक है, उनका हम लोग ये रिवीजन टाइप का कर रहे हैं, या फिर इसको आप लोग कान में ईयरफोन लगा कर इसको रिवीजन बेसिस पे सुन सकते हैं। जिनके पास बुक नहीं है वो इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं, और जिनके पास बुक है वो बुक को पढ़ करके और कान में ईयरफोन लगाइए और आराम से इसको एक से दो बार सुनिएगा, हमेशा के लिए याद हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं ये पादपों की आकारिकी यानी कि प्लांट मॉर्फोलॉजी में देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न कौन-कौन से बन सकते हैं। तो पादपों में किस संरचना के द्वारा जल ऊपर चढ़ता है, तो जाइलम के द्वारा। इसका एक फार्मूला मैं बता देता हूँ, बहुत ईजी है। जैसे कि मतलब ट्रिक, फार्मूला नहीं ट्रिक है, तो ज से जल होता है और ज से जाइलम होता है। लेकिन ये याद रखना है कि पादपों में किस संरचना के द्वारा जल ऊपर चढ़ता है, तो जाइलम के द्वारा चढ़ता है। एक बीज किसके अभाव में अंकुरित हो सकता है, तो पर्याप्त प्रकाश के अभाव में अंकुरित हो सकता है। प्रकाश संश्लेषण की दर किस प्रकाश में अधिक होती है, तो श्वेत प्रकाश में सबसे ज्यादा होती है। रंध्रीय बाष्पोत्सर्जन यानी कि स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन रुक जाता है, क्यों, तो विसरण कोशिका क्रिया के द्वारा। जीवाणुओं द्वारा नाइट्रेट को अगर वायुमंडलीय नाइट्रोजन में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो विनाइट्रीकरण कहलाती है। किस क्रिया के दौरान सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, तो प्रकाश संश्लेषण में, मतलब जो सौर ऊर्जा होता है वो रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है। वो कैसे, तो क्योंकि जब सूर्य की प्रकाश के दौरान जब पेड़ पौधे की हरी पत्तियां जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में अपना भो, मतलब भोजन बनाती है, तो उस समय आ, हमारे आ, मतलब सी ओ टू को अवशोषित करती है और ऑक्सीजन को रिलीज करती है। तो क्या हुआ, तो एक प्रकार से रासायनिक ऊर्जा में ही ना परिवर्तित हुआ, यानी कि सोलर एनर्जी को ये रासायनिक एनर्जी में, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि वृद्धि रोधक यानी कि ग्रोथ इनहिबिटर्स के रूप में कार्य करते हैं तो एब्सिसिक अम्ल व इथाइलिन करते हैं। पुष्पित पौधों के बीज किसके बने होते हैं? तो भ्रूण खाद्य संग्रह तथा आवरण के बने होते हैं। प्रकाश संश्लेषण पादप के किस कोशिका का होता है? तो क्लोरोप्लास्ट का होता है। यदि हम केचुए अथवा जोंक पर नमक छिड़कते हैं तो वह क्यों मर जाता है? तो परासरण प्रघात के कारण मर जाता है। कौन सी फसल मिट्टी के अतिरिक्त नाइट्रोजन प्रदान करती है? तो मटर। कौन से तत्व पौधे के विकास में आवश्यक नहीं है? तो सोडियम। वर्मी कंपोस्ट जो होता है वो क्या है? तो वर्मी कंपोस्ट जो होता है कार्बनिक जैव उर्वरक है। नेक्स्ट है कि किस पौधे को औषधीय भारतीय चिकित्सा हर्बल इंडियन डॉक्टर कहा जाता है? तो आंवला को कहा जाता है। अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो फूल से प्राप्त किया जाता है। सबसे पहले बनने वाले प्राथमिक जाइलम तत्व को क्या कहते हैं? तो प्रोटोजाइलम कहते हैं। कॉफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो बीज से प्राप्त होती है। रेशम के कीट सामान्यतः किस पेड़ पर पा-, पाले जाते हैं? तो सहतूत पे पाले जाते हैं, जिसको मलबेरी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखेंगे कि भूमि की उर्वरता को घटाने वाले जीवाणु कौन सा है? तो थायोबैसिलस डीनाइट्रीफिकेंस। जीवाणु में प्रकाश संश्लेषण क्रिया में हाइड्रोजन दाता सामान्यतः कौन सा होता है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड होता है, जिसको एच टू एस के नाम से जानते हैं। किस समूह के पौधों के जीवन चक्र में दो स्वतंत्र पीढ़ियों का एकांतरण होता है? तो टेरिडोफाइट्स। वायु प्रदूषण के सूचक होते हैं तो कौन होते हैं? लाइकेन होते हैं। अंडाशय विहीन पुष्पोद्भिद क्या कहलाते हैं? तो जिम्नोस्पर्म्स कहलाते हैं। बरगद की शाखाओं से निकलने वाली जड़ों को क्या कहा जाता है? तो स्तंभ मूल कहा जाता है। परजीवी पौधे अपना पोषण होस्ट किस अंग द्वारा भोजन का अवशोषण करते हैं? तो चुस्कांग के द्वारा करते हैं। किस प्रकार के पौधों की जड़ों में द्वितीयक वृद्धि यानी कि सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है? तो द्विबीजपत्री पौधों में पाई जाती है। नागफनी में पत्तियां किसमें रूपांतरित होती है? तो कांटों में रूपांतरित हो जाती है। नेक्स्ट है कि गेहूं, धान एवं जौ में कैसी जड़ें यानी कि रूट्स पाई जाती है? तो तंतुमय जड़ें पाई जाती है, फाइब्रस रूट्स पाई जाती है। रेशेदार जड़ तंत्र किन पौधों में पाया जाता है? तो प्रायः एक बीजपत्री पौधों में पाया जाता है। कौन सा मरुद्भिद पौधा उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है? तो एकेसिया नामक पौधा उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है। पुष्प का सहायक अंग किसे कहा जाता है? तो बाह्य दलपुंज एवं दलपुंज को के को कहा जाता है।
पादप जो लहसुन और प्याज जो है उसके हम लोग प्रयोग जो करते हैं उसको घनकंद का प्रयोग करते हैं। हल्दी, केला, अदरक में स्तंभ कंद का प्रयोग करते हैं। अरबी जिमी कंद में शल्क कंद का प्रयोग करते हैं और आलू का हम लोग प्रकंद के रूप में प्रयोग करते हैं। हार्मोन्स विकर यानी कि एंजाइम से भिन्न है क्योंकि हार्मोन्स उपापचयी क्रियाओं में पूर्णतया प्रयुक्त होते हैं। जीवाणु में प्रकाश संश्लेषण उच्च पादपों से भिन्न होता है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन का यानी कि O2 का निष्कासन नहीं होता है। प्याज किसका परिवर्धित रूप है? तो तने का परिवर्धित रूप है। प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया केवल दृश्य प्रकाश यानी कि विजिबल लाइट में ही होती है। चलिए ठीक है, आज के इस एपिसोड में इतना ही। मिलते हैं हम लोग फिर जल्द ही नेक्स्ट एपिसोड में। और प्लीज़ आप लोगों ने इस वीडियो को अगर पूरा देखा है तो आप लोग इस चैनल को सपोर्ट कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे टेलीग्राम का लिंक है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि जब भी हम मैं कोई नया एपिसोड वीडियो जैसे ही अपलोड करूँगा आप लोगों के पास सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। चलिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।